करिप्राइब वह सुनकिकल हमने कुछ पी देखे थे सब्सक्राइब को बारे में चाहिए थे सब्सक्राइब मैं आपको एक्सेंटर फॉर्म ही बता आपको लास्त ही इस कि अगर आप को दो या तीन को आप करते हो तो एड़ करने के बाद जो सिगनल है एक फॉर्म होता है एक नया फॉर्म में जो सिगनल आता है वह सिगनल प्रियोडिक होगा या नन प्रियोडिक होगा कैसे पता करें और अगर प्रियोडिक होगा तो उसकी फंडमेटल टाइम प्रियोड क्या होगी तो उसी वह उस इसको इसके summation से एक नया signal बनेगा, that is x of t, और देखो यहां पे, x of t means x1 of t plus x2 of t से, और पूछ रहाएक से की, what is the nature of x of t, means x of t is periodic or non periodic, if it is periodic, then what is the fundamental time period of that particular x of t, which is formed by the summation of x1 of t and x2 of t, ठीके, तुम्हा इसको कर लेते हैं, आमनों x of t is equal to sin 2, sorry, 22 pi t plus cos of 7 pi t plus 30 t, okay, तो यहां पे आप में देखा, यह दो signal का summation हुआ, अब आपको मैंने इकल बताया था, कि अगर आपको किसी भी सिख, दो summation of the two signal का, आपको अगर nature of periodicity पता करना है, means periodic है, non periodic है, आपको क्या करना होता है, omega 0 लेना होता है, और omega 0 या तिर fundamental time period, दोनों में से को सबसे आसान क्या होता है, omega 0 होता है, आपको fundamental time period इसका individually find करना पड़ेगा, but आपने omega 0 आपको यहां पर दीख राया है, तो आप हम लोग सबसे easiest way to choose करते है, that is omega 0, यहां पर omega 0 कितना है, omega 0 is equal to 22 pi, यहां पर omega 0 कितनी है, 7 pi, इसको बंत कह देते हैं, इसको हम लोग 2 कह देते है ठीक है, तो अब क्या करना है, हमको इसका ratio लेना है, omega 0 1 by omega 0 2, 22 pi by 7 pi, that is equal to 22 by 7, तो यह 22 by 7 क्या है, एक rational number है, classic सबचली इसको जानता है, तो यह क्या हुआ हुआ, एक rational number हुआ, तो condition क्या कहता है, अगर omega 0 की ratio अगर rational आ रही है, तो given signal क्या होगा, periodic होगा, और rational आ रही है, तो non periodic, means x of t क्या हो गया, periodic, अब अगर यह periodic है, तो उसकी कुछ ने कुछ fundamental time period होगी, तो हम लोगा fundamental time period of any fundamental time period of two signal, two signal जो की summation से बना है, ठीक है, उसका rule क्या होता है, कि आपने उस दोनों signal का, जो उसका x1 of t है, x2 of t है, इसके omega 0 का SCF लेना पड़ेगा, को SCF लेलो आप, ठीक है, SCF लेलो क्या होगा, 22 pi and 7 pi, इसकी SCF कितनी होती है, pi होती है, ठीक है, यह भी classics में बढ़ा जाता है, ठीक है, तो इसकी SCF क्या होगी, pi, तो pi आने के बाद यह pi क्या है, यह final omega 0 है, किसका, x of t क्या है, ठीक है, 22 pi is omega 0 of x1 of t, 7 pi is omega 0 of x2 of t, तो pi क्या ह होगी, pi क्या हुआ, pi जो हुआ, pi जो हुआ, x of t का omega 0 हुआ, ठीक है, ठीक है, pi हुदा है, मुझे क्या omega 0 पा चल गया है, तो हम लोग fundamental time period क्या लिखते है, fundamental time period is equals to 2 pi by omega 0, तो क्या होगा, 2 pi by omega 0 की value कितनी, pi, value कितनी होगी, 2, means 2 second is the fundamental time period of the signal x of t, तो यहां तक कोई problem नहीं होग सिर्फ हम लोग इस questions को भी approach करेंगे, देखो कैसे करते है, यहां पे भी x1 of t है, x2 of t है, x3 of t है, आपको क्या करना है, कि आपको इस तीनों का summation का, जो सिलिनल आएगा, उसका nature बताना है, और अगर melodic है, तो उसका fundamental time period बताना है, तो देख लेते हैं, x of t is equals to, कितना होगा, sin 2 pi t plus of 4 cos of 5 pi t, यहां minus है, तो plus minus minus, 7 cos 8 pi t plus 45, ठीक है, यह चीज़ समझ में आ गई, तो अब बताओ, इसका omega naught कितना, सेम प्रावस को repeat करेंगे, omega naught कितना है, 2 pi, इसका कितना, 5 pi, इसका कितना, 8 pi, 45 है, 95 हो, कुछ भी हो, उससे क्या ही फरक पड़ता है, मुझे किस से मतलब है omega naught से, यहां पर अब 3 omega naught है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, तीनों को चेक करना पड़ेगा, कि तीनों का ratio rational आ रहा है या नहीं आ रहा है, means, 2 pi को 5 pi से, pi pi को 8 pi से, या फिर 2 pi को 8 pi से, किसी भी दो को कर लो, simply कि तुम क्या कर लो, 2 pi by 5 pi कर लो, और द signal x of t, यह क्या है, periodic है, तो rational i omega naught का ratio, तो क्या होगा, दुनों signal क्या है, periodic है, तो periodic है, तो fundamental time period क्या होगी, तो अपना omega naught के लिए क्या करते है, हम लोग, cf of all the omega naught, omega naught of the signal, means, omega naught 1, omega naught 2, omega naught 3, means, 2 pi, 5 pi, 8 pi, यहों की omega naught की जो बेली लोग, cf निकाल होगी, यह भी pi हो, यह भी classics में इसके बाद हम लोग देख लेते हैं, कि fundamental time period क्या होगी, आपको पता है, t naught की value क्या होता है, 2 pi, i omega naught, 2 pi, pi, value कितनी, 2 second, कुछ भी नहीं, कोई rocket science ही नहीं है, नहीं कुछ ज्यादा इसे में दिमाग लगाना है, तो काफी easy है, आपको समझ नहीं के लिए, तो यहां तक मेरा periodic and non-product signal का almost सारा concept खतम होता है, इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, dc signal और constant value signal को थोड़ा देख लेते हैं, इसका जरूरत पड़ेगा आगे आने वाले four year series में, ठीक है, तो इसका थोड़ा सा importance से इसको अब तो देख लो, dc signal और constant value signal क्या होता है, यह देखो, यहां x of t है, और अभी periodic के बाद इसलिए बता रहा हूं कि मुझे इसकी periodicity के बार में जाना है, ठीक है, तो actually यह signal क्या होता है, periodic होता है, यहां कुछ repeat में नहीं कर repeat, आपको देखने में तो नहीं लगा रहा है कि periodic है, अगर होता तो दिखता है कि वो कुछ interval of time के बाद अपने आपको repeat करता ह बट यहां कैसा कुछ हो नहीं रहा है, बट इस periodic signal, लेकिन एक चीज़समें exception है, that is fundamental time period of DC signal या फिर constant value signal कि जो fundamental time period होती है, वो क्या होती है, undefined होती है, undefined होती है, तो देखो, undefined इसलिए होती है, कि इसकी fundamental time period हो 0 से बढ़ी तो है, बट वावन से बहुत ही कम है, मतलब यह यहां से start तो हो रहा है यह चीज़, बट खतम, मतलब इसको end point कहां बता हो, यह just यहां से start हो रहा है, यहां पर खतम हो जा रहा है, इसकी कोई measurement ही नहीं है, तो आप इसका time period बताओगे कैसे, that's why यह तो periodic होता है, कुछ तो होता हो रहा है, but calculated नहीं है, मतलब calculate नहीं कर सकते ह अब इसका fundamental time period, इसलों से उंत्या कहते है, undefined कहते है, देख्लो न, यहां 0 से start हो रहा, बट कहां पर repeat कर रहा है, यह तुम्हें पता नहीं चलेगा, देखने भी, कुछ भी लाया कि देभी नहीं पता चलेगा, ठीक है, तो इसकी fundamental time period जो होती है, undefined होती है, ठीक है, तो ध इतना चोटा होती है कि आप उसको explain नहीं कर सकते है, define नहीं कर सकते है, calculate नहीं कर सकते हो, ठीक है, तो यह point important है कि FTP of periodic signal, FTP of DC signal is undefined, ठीक है, अब यहां प एक और आप और form देख लेते हैं, आपको यह पढ़ा होगा, आपने बहुत जगा, frequency is equals to 1 by T, यानि F0 is equals to 1 by T0, means signal का, आपको F0 find करना है, अगर आपको T0 यानि के fundamental time period पता है, तो यह formula लगा सकते हो, किसके लिए, जिसकी fundamental time period defined हो, टिक है, undefined हो उसके आप यह formula applicable नहीं है, it means that it is not applicable for DC signal, means DC signal के लिए formula applicable, नहीं यहां पे लिख लो, it is not applicable for DC signal, signal question, पुछा सकता है, आपसे कहीं बहुत इंपोर्टेंट है, ठीक है, क्यों नहीं, क्यों applicable नहीं है, क्योंकि इसकी fundamental time period पता है, वो undefined है, ठीक है, इसकी fundamental, अगर यह undefined हो जाएगा, मेरा भाई, तो यह fundamental, इसका frequency क्या हो जाएगा, यह तो कुछ भी नहीं जाएगा, यह त आप तक बात हुई, DC signal की, याद रखने वाली बात क्या है, DC signal, periodic signal होता है, बट, fundamental time period undefined है, ठीक है, क्यों है, क्यों है, क्या आप इसको calculate करी नहीं सकते, जुरो से बड़ा होता है, बट वन से इतना चोटा होता है, क्या पता ही नहीं कर सकते हो, क्योंकि फंदामेंटर time period हो तो पहले आप समझ दो, Area of signal क्या है, and average value of signal क्या है, Area क्या होता हैmie, तुमको पता ही, integration तुमने पड़ा होगा होगा, 12 में 11 में, बहुत जगहां के इंजिनिरिंगरीं के first year ही पढ़ाते हैं integration, 50 से पढ़ाते हैं, इसका इंपोर्टेंस है आपको मैंसा याद रखना है यह फॉर्मूला वैलिड है फॉर्योडिक सिगनल मतलब क्या है कि आपको ध्याद रखना है फर्मूला क्या होता है जो कि बुंक यह फंडमेंटल यह फंडमेंटल टाइम पिरियोड बिएग फिरियोटिड यह पिरियोड के लिए तो T0 क्या होगी, FTP, X of T, DT को integrate कर देना है, कहां से कहां तक भाई, तो कोई भी एक limit ले लो, 0 से T तक, या minus T by 2 से लेकर, T by 2 तक, कुछ भी ले सकते हो आप, लेकिन 1 by T का multiplication इसमें होना चाहिए, average value of the signal, which is periodic के लिए formula applicable होता है, मतलब इसका importance बहुत ज्यादा है, ठीक है, आप fundamental time period नहीं के लिए कि लिए किसके लिए है, non periodic signal के लिए, 1 by T0, integration minus T by 2 से T by 2 ये दे रखा होगा, आपको minus T by 2, T by 2 आपको दे रखा होगा, एक range दिया हुआ होगा, आपको fundamental time period का, और इसको X of T C integrate कर दो, that is the formula of average value of a DC, average value of the signal, याद रखने वाली चीज़ है, मतलब, important है, आपक याद रहना चाहिए, जो periodic signal के लिए जो आपके form दिया रखा है, means 1 by T0, integration, 0 से T, XT, XT, DT आपको याद होना चाहिए, ठीक है, तो और non periodic के लिए होता है क्या, limit T tends to infinity, and 1 by T, ये आपके FTP नहीं है, minus T by 2 से T by 2, X of T, DT, ठीक है?